हलो बचापाडी कैसे हैं सभी लोग आए होप की सब बढ़िया होंगे और पड़ाई लिकाई मज़े में एक दम कर जहूंगे तो वेलकम बैक तू मैं इस टापरोमर और हम लोग आज पढ़ेंगे अपनी फॉर्थ कॉलिगेटिव फ्रॉपर्टी दाट इस डिप्रेशन इन माम यह कॉलिगेटिव फ्रॉपर्टी क्या होता है ओके लेट्स केट साड़ेड वाट दू यू मीन बैक कॉलिगेटिव फ्रॉपर्टी सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए बाई पता होगा भी यह जो colligative properties होती है यह वो properties होती है बच्चों जो depend करेंगी किस पे number of solute particles पे which depends on number of solute particles and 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 बोलो बोलो नॉट on the nature of solute nature structure composition इन सबसे इनको कोई भेदभाओ करने वाला मतलब नहीं इनको सिर्फ और सिर्फ मतलब होता है number of solute particles पे अभी तक हम लोगों ने तीन को लिगेटिव प्रॉपर्टी इस्कस कर ली है आ आ अलरी जक्यूट है ओर देरार रार वन टू थी एंदन फो चार को लिगेटिव प्रॉपर्टी इस जिन इस पहले थी आपकी पहले थी आपकी जिले टेव lowering in vapor pressure right यहाम लोगने पहली प्रॉपर्टी पड़ी रिलेटिव लोरिंग इन विपर प्रेशर सेकेंड हम लोगने पड़ी sorry osmotic pressure osmotic pressure भी हम लोगने पड़ ली अरे यार यह हो क्या रहा है osmotic pressure third हम लोगने कौन सी पड़ी बही elevation in boiling point elevation in boiling point और next हम लोगने आज हम लोगों को पड़नी है depression in freezing point यह आपको depression में नहीं चला जाना है इस वाली कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में समझना है इसको बड़े प्यार से तो one two three and three one two and three we have already discussed in our previous lectures right in today's video we are going to discuss about depression in freezing point only okay so yes take out your books and copies not books only copies and then pen only okay now तो बच्चोर depression in freezing point तो depression में जाने से पहले freezing point जानो what is freezing point अभी तक जो भी आपने freezing point के definition पड़ी ती दिमाग से हटा दो solutions की बात हो रही है रहे माम क्या बात कर दी solution क्या होता है बच्चों solution क्या होता है बई solute और solvent से मिलके बना होगा हमारे में कैसा था कैसा था कैसा था कैसा था जो एक होमोजिनेस होगा होमोजिनेस solution था ठीक है यह सब बाते यार प्लीज नॉर्मल वाली याद रखना solvent डालेंगे solute डालेंगे non-volatile डालेंगे तो क्या होगा यहां पर यह बात भी जानना जरूरी है अभी तक यह बात हम लोग हर वीडियो में डिसकस करी कि जब जब हम एक non-volatile solute को एड करते हैं तो वह कुछ न कुछ गड़वडी कर देता है तुरंद वह अपनी गड़वडी स्टार्ट कर देता है वह उसका वेपर प्रेशर को कम कर देता है किसका वेपर प्रेशर सॉल्यूशन का हमने एक non-volatile solute लिया for example कोई भी solid urea sucrose glucose कुछ भी मान लो उसको उठाके डाल दिया solution में तो मान लो अब क्या होगा अरे वह खुद तो ऊपर जा नहीं रहा है खुद तो वेपराइस हो नहीं सकता दूसरे के भी किये में टांग डाने लगता है कि तुम भी म जिस टेंपरेचर पे liquid and solid face are in equilibrium of a substance are equilibrium यानि कि जिस टेंपरेचर पे एक टेंपरेचर आपने शॉल्यूट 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 मिलाया था जिस टेंपरेचर पे आपका इसी कली आपको और अच्छे से explained हो जाएंगे अपने जरूरत नहीं पड़ेगी जब आप ग्राफ देखोगे समझोगे अपने आप समझ में आ जाएगा तो जिस पॉइंट पे आप बोलोगे कि माम सॉल्वेंट और सॉल्यूट मिल गए एक्विलिब्रियम स्टेट पे आ गए यानि कि जब वेपर प्रेशर दोनों का एक पॉइंट पे आ गया सॉल्वेंट वेपर प्रेशर नहीं बनार होता है लेकिन कुछ तो उसमें सब्लीमेशन वगरा की वाजए से थोड़ा बहुत तो वेपर बनी रहे होते हैं बहुत हल करके फिलाल फ्रीजिंग पॉइंट यह मैंने आपको बता है फ्रीजिंग पॉइंट एक टेंपरेचर का वह ऐसा टेंपरेचर होता है जो कि लिक्विड और सॉलिट फेज जब एक्विलिब्रियम में आ जाते हैं तो लोग उस स्टेट को बोलते हैं फ्रीजिंग फ्रीजिंग पॉइंट क्लियर है नौ बहुत ध्यान से लाइन सुनना जो रेट कलर से लिखी है आड़ इस टेंपरेचर बोथ लिक्विड और सॉलिट सॉल्वेंट है आफ थे सेम वेपर प्रेशर भाई यही तौमने बोला कि यह दोनों फेज एकोल आजाएंगे तो इसक सॉल्वेंट था एक उसमें नौन वॉलाटाइल सॉल्यूट अड़ करते जा रहे हैं कि हम सॉल्यूशन बनाते जा रहे हैं तो देखो क्या बोला उसने वेपर प्रेशर ऑफ दा सॉल्यूशन इस लोवर्ड समझे खुद तो वह कुछ कर नहीं पाएगा नौन वॉलाटाइ है क्या सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर कम हो जाएगा हमेशा कम हो जाएगा भई सोचने वाली बात ही नहीं है इसमें कोई भी हमने नौन वॉलाटाइल डाला तो सॉल्यूशन पहले मज़ें एक दम वेपराइज हो तो उसके बाद रुख गया थोड़ा थोड़ा थोड़ को और फिर उसके बाद वापस से चीज़ें होना शुरू ही तो यहां पर बोल रहा है कि अगर है हैंस दसॉल्यूशन और सॉलेड सॉल्वेंट जो दोनों चीज़ें वह एक ही डाइम पर एकिलिब्रियम हो सकती कब जब वेपर प्रेशर सॉलेड और सॉल्वेंट का हम दोन को अगार में वह इनको नहीं हो जाता इनको इको में रहाना है तो अंपरिशन शॉल्वेंट आऑ राव, शेम वेपर प्रेशर ठीक है, वत वेनन अलॉलाटाइल इस डिस्वावड इन सॉल्वेंट अमने डाला, दा वेपर प्रेशर फेशन इस लोएड वेपर प्रेशर कुछ कम हो गया, नौ हेंस अस्टॉलुशन और देस जोलेड वेपर प्रेशर कान बेन इक्विलिब्र only if the freezing point of the solution decreases जब तक freezing point कम नहीं होगा यह सब चीज़े नहीं हो पाएंगे वहाँ पर boiling point increase कर रहे हैं याद रखना आप वह सब पढ़ लेना जरूर से वह तीन चीज़ें आपको समझने जरूरी है प्रूरी टीड़े का आप सब्सक्राइब कोई प्रॉल्ब्लमने लेकिन वो तो बिस्टेश की आपको जानना होता है कि यह यह चीज़ें भी होती है यह यह चीज़ें वाली जनने वाली बात है एक़र कंट सोलेंगे docent कोई तब एक अङ। पॉट गई लिए कों ऑसे कुछ हो जाता है किससे सॉल्वेंट से प्योर सब्सक्राइं तोरर वर्म द्रीजिवयों से खीटिकिंव तो से रीट करें, तस the freezing point of a solution is lower than that of its pure solvent, अभी graph बनाएंगे, pure solvent कुछ नीचे होता है, वो बोल रहा है, simple सी बात बोल रहा है कि जब pure solvent होगा, वो कुछ नीचे होगा, और इसी को हम बोलते है, depression in freezing point, ग्राफ पे आही जाते हैं, चलो, देखो, हमने अपनी X-axis पर temperature रखा हुआ है, जो कि Kelvin में आप लेते हो, यहां पर Kelvin, और यहां पर आपने vapor pressure रख दी है, चीक है, ATM में आप ले सकते हो, फिलाल, अगर हमने बोला जो solvent है, अब देखो बच्चो, यहां पर जो solute है, उसको भी solvent बोल रहा है, और जो solvent है, उसको भी देखने के लिए बोला, इसा नहीं है, solvent, solute जो है, वो solvent तो बोल रहा है, लेकिन frozen solvent बोल रहा है, तो अगर आपको solute देखने हैं किया, यहां solute नहीं है, तो आपको डरने के ज़रत नहीं है, वो frozen solvent, भाई, frozen solvent क्यों, temperature कम किया, और वो non-volatile ते, solid form में है, तो उसको frozen solvent, तो य जो liquid solvent है, वो आपका normal solvent की बात बता रहे है, ठीक है, अब सोचो आप, जो चीज़ें आपने समझी अभी तक theoretically, क्या उसको आप relate कर पाऊ यहां से, हमने बोला, solvent, जो liquid form में होगा, वो तो normal ऊपर ही रहेगा, वो तो मज़े में vaporize और तो उसे कोई मतलम नहीं, solvent के नीचे होता है solution, हमेशा किसी के भी pure form से नीचे होता है solution, तो यह हमारा solution हो गया, solution वाली line होगी, purple वाली, frozen solvent कुछ इस तरीके से बनेगा, बाई, कुछ इस तरीके से, बस यही आपको समझना है, यह आपका अगर liquid solvent है, तो यहां पर कुछ आपका frozen solvent बन रहा होगा, यहां पर इस point प है, ठीक है, कुछ इस तरीके से आपको बस याद रखना है, एक सिंपल इस तरीके से diagram आपको याद रखना है, ठीक है, एक बर मैं इसको फिर से आपके लिए बोलती हूँ जल्दी से, क्या बोला, मैंने, की, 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 just a second, हाँ, यह हमारा liquid solvent है, blue line से जो शो कर रहे है, liquid solvent है, यह frozen solvent है, जो pink line से शो हुआ है, वो हमारा frozen solvent है, frozen solvent मतलब कि हमारा non-volatile solute, कुछ vapors तो, बताया है, मैंने, कुछ vapors, sublimation बगएर, कि वज़े से mix हुआ है, कुछ vapors बन रहा है, उसकी बात हैं, यह point, यह आपका T naught of F, क्या सकते हैं, pure form में, pure form में not लगा देते हैं, यह सब रट लेन अभी तक, यह सब आपको कोई problem नहीं आनी चाहिए, कि माम यह not क्यों बोल रही है, सब words से आपको familiar हो जाना है अभी तक, क्योंकि यह आपका second last video है, समझ लो इस chapter का, तो अभी तक यह सारी चीज़े आपको बहुत अच्छे से clear होनी चाहिए, okay, now, इसकी बात करें, तो यह solution का है, तो यह T naught of F, यह T naught of F, यह T of F से denote होगा, है ना, क्योंकि यह pure form में, यह आपका solution के form में, तो कुछ कम हो जाता है, partial हो जाता है, right, बच्छों जो इनके बीच का यह जो T naught, य clear, सब्सक्राइब, इन दोनों का जो difference है, अब देखो, मैंने एक बात यहां पर आपको बोली, T naught of F, यहनि कि हम यहां से के यह बात बोल सकते हैं, कि यह जो delta T of F है, कहां लिख दू, यहां लिखते है, delta T of F है, यह equal है, T naught of F minus, T naught, अरे यार, T naught of F, minus T of F, pure form का ज्यादा हो गया, solution से, temperature, यही चीज़ी यहां पर हम लोगों ने पड़ी थी, freezing point of a solution, solution is lower than that, it's pure solvent, solution का कम हो गया, solvent से, solution का कम हो गया, solvent से, तो हम solvent में से solution को minus करेंगे, और यही होता है, हमारा depression in freezing point, क्लियर है, easy है, कुछ tough नहीं है, मैं पहले ही आपको बता दिनुह, tough समझ के पढ़ोगे सब आपको tough लगेगा, आपकी चितनी भी यह chemistry में organic को छोड़के, organic में हलका सा मान सकते हैं, थोड़ा सा है, थोड़ा सा difficult है, वो भी समझो के तो आ जाएगा, ऐसा तो impossible तो नहीं है, थोड़ा सा हलका सा difficult बोला, यह सब बहुत easy है, बाकी उसके लावा बहुत easy है, चीक है, तो I guess आपको आगया होगा, यह जो change in, यह delta मतलब change होता है, तो जो change निकलेगा, वो आपने boiling point में पढ़ा था कि Tf minus T not of F, sorry, Tb minus T not of B, लग रहा था ना आप boiling point, यहांपे कहे T not of F minus T, freezing point है, ना बच्चो कम कर रहा है temperature, ठीक है, तो यह चीज़ आपको याद रग में, this you have to learn, okay, graph तो बहुत ही important है, यह वीडियो में आपको बोलत ही जा रही है, इसमें भी बोल रही हूं, graph तो बहुत ही important है, if you will, if you are going to learn the graph, right, अगर आपको graph याद कर रहे हो आप, यह आप graph याद करोगे, आपको graph याद हो गया है, तो that I can make sure, I can bet, कि मतलब मैं इस बात पर अपसे शर्ट लगा सकते हूं कि आपको उसके बाद बहुत जादा जो typical confusion है, यह क्यों होगा, वो क्यों होगा, वो यह यह वो नहीं होगा, graph अगर आप बहुत अच्छे समझ रहे हो, आपको बहुत जादा दिक्कत नहीं आएगी कभी इन वाले chapters में, इस चाप्टर में बहुत graph अम लोगों ने पढ़ ली है, यह कुछ चौथा पाच्छवा graph है, graph याद रखना है आपको सबका, तो फिलाल यह graph you have to learn, okay, now, moving on to our next slide, which says कि यह जो delta t change होता है, यह directly proportional होता है, molality के, directly proportional होता है, molality के, is it not visible, just a second, यह जो पर काया है लेकिन यह तेड़ा, no problem, I guess, पहले साथा इसमें दिखरा होगा, now, ha, it has been shown कि यह जो delta t होता है, यह जो delta t होता है, यह जो देखा गया कि delta t of f जॉप निकाल रहे हो, यह जो आपका freezing point वाला वो था, वो निकल रहे है, आप delta t भी बोल सकता हो, delta t of f भी बोल सकता हो, यह directly proportional होता है, molality, this is your molality, क्या, maaam, यह क्या बोल दिया, molality, तो बच्चों, molality क्या होता है, number of moles, number of moles of solute, जो की non-volatile divided by mass of solvent, जिसको आप किसमे रखते हो, in kg, यह आपको मुला लेती होता है, क्या दिख रहा है, यहाँ से जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, क्या याद आएगा इस बात से हम लोगों को, maaam, इससे हम को याद आएगा, कि यह directly proportional है, number of moles of solute, यानि कि यह number of particles पर डिपेंड कर रहा है, solute के, and hence, it is a colligative property, right, when number of solute particles पर डिपेंड करेगा, महाराम से बोल दें, क्यार, यह collegative property है हमारी, चीक है, फिलाल, तो हमने यह चीज़ बोल दी, बच्चों आपको पता होगा, जब भी कोई proportionality का sign हटता है, there comes a constant, अगर आपने delta t of f directly proportional of m बोला है, तो हम बोल सकते हैं कि delta t of f equal होगा m और एक constant आएगा, जो यहाँ पर होता है k of f, now this k of f has a very beautiful name which is known as cryoscopic constant, okay, okay, isn't it beautiful, for some students it is not I guess, but it is, ठीक है, याद रखना है, cryoscopic constant, it is also known as molal depression constant, यह बोला आपने beautiful नाम पहला वाला थोड़ी था, ठीक है पहला वाला नहीं आद करो है, इसका नाम होता है cryoscopic constant, और अगर आप, यह मेरा बाल बाल बाल, okay, cryoscopic constant, और अगर आप इसको दूसरे नाम से बोलो कि तो होता है, the molal depression constant, boiling point में क्या याद किया था, क्या याद किया था, ebulioscopic constant, the constant used in your boiling point relation is ebulioscopic constant, well known as molal elevation constant, in freezing point, in depression of freezing point, the concept came, the formula came with delta T, and the change will be equals to k of f into m, that is molality and the k of s, f will be known as your depression in freezing point, right, depression in freezing point in the sense, आपका constant आया ही, so you can call it as, या तो आप बोल दो cryoscopic constant, or you can also call it as, molal depression constant, molal elevation constant, in the boiling point, and molal depression constant, when we talk about freezing point, याद ना, तो याद रखना, cryoscopic constant, here it is written cryoscopic, cryoscopic constant, this k of f is, cryoscopic constant, याद रहेगा ना, easy लग रहा है ना, बताओ, comment below, आपको यह चीज़ easy, यह chapter तो easy ही, right, अभी कोई मुझे, बुरे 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 शभन नत कहना है, कहां से आपको easy लग रहा है, लेकिन, easy है, ठीक है, now, ठीक है, तो यह, यह expression मैंने आपको बता दिया, बचो, don't forget to remember what molality is, or molality for your previous lectures, molality, molality, याद रखना मैंने आपको, जिस time पर यह सारे terms पढ़ाय थे, concentration terms, at that time, I have already told you, कि molality, molality, mole fraction, and normality, are going to help you in all your chemistry, chemistry chapters, most of the chapters, you can say, ज्यादा तर chapters, बार बार जिक्र होगा, नाम आयागा, तो आपको पता होना चाहिए, क्या होते हैं, फिलाल यहां पर आपको कई बार question में, grams देगा, molar mass देगा, कोई solvent का mass देगा, 90% 99% बलकी, एक परसेंट चांस है, कि वह आपको M की वैल्यू दे दे, डारेक्ट नहीं देगा, वह यह देगा आपको, 99% चांस है, आपको mass देगा, molar mass, weight निकालने को बोलेगा, तो यह सब चीज़ें आद रखना, ठीक है, क्या इसकी unit होगी, हम लोगे पिछली बार भी डिसकस करी थी, इस बार भी चलो फिर से कर लेते हैं, डेल्टा T of F is equals to KF into M, क्या हम यहां से easily बोल सकते हैं कि K of F equal हो जाएगा, डेल्टा T of F divided by M, हम बोल सकते हैं इसको यहां ले जाएंगे, ठीक है, तो क्या हम यह बोल सकते हैं कि temperature की तो unit Kelvin होती है, divided by molality, number of moles divided by mass of solvent, तो number of moles यानि की mol और mass of solvent हम किसमें लेते हैं, in kilogram, याद रखना, mass of solvent in kilogram, तो यह बोलेंगे, kilogram, तो हम इसको बोलेंगे, Kelvin kilogram per mole, and this is important, कही बार आपको चुटे मोटे questions में चीज़ पूछ लेता है, what is the unit of cryoscopic constant, or what is the unit of molal depression constant, you have to answer that Kelvin kilogram per mole, right, if you don't have, if you have not remember, तो पर नहीं आद आरहा है, नहीं समझ में आरहा है, then you can find it out from the formula also, okay, चीके, अब पढ़ते हैं भही, slide में क्या लिका है, kf is called molal depression constant, or molal cryoscopic constant, या तो यह कहलो या तो cryoscopic constant बोलो, ठीके, next, definition of k of f, मैंने आपको पहली बताया था, k of f या k of b यह जब define करने को आएगा, आपको इसको 1 रख देना है, अब इसको 1 रख दोगे तो यह इसके equal हो जाएगा, जब आप इसको 1 रख दोगे तो यह equal हो जाएगे दोनों, तो बस यह ही इसकी definition लिख देना, if m is equals to 1, delta t is equals to k of f, तो हम क्या बोलेंगे, the molal depression constant is equal to depression in freezing point, produced by one mole solution, एक mole solution में जितना भी यह बन रहोगा यह होता है, तो m को 1 रख देना, दोनों equal और उसकी definition, उसको frame करके लिख देना, चीक है, unit of kf is equals to kelvin kilogram per mol, इसकी unit क्या है, kelvin kilogram per mol, I guess आपको यहां तक सारी बातें clear हो चुकी होंगी, तो yes, अगर हम इसके formula की बात करें, तो हमने दो चीजे पढ़ी, कि यह जो हमारा delta t of f है, यह तो k of f into m होगा, second चीज़ हमने क्या पढ़ी, यह जो delta t of f है, किसके equal है, t not of f minus t of f, कही बार आपको डारेक, delta tf दिया रहेगा, कही बार आपको 2 t दिये रहेंगे, यानि कि 2 temperatures, आपको उनका difference लिखना होगा, चीक है, questions पर बढ़े, yes ma'am, okay question के पहले कुछ और भी है, depression in freezing point is a colligative property, we have already discussed that it is a freezing, it is a colligative property, why is it so, यह थोड़ा सा मुझे टेढ़ी क्यों screen दिख रहे है, is the screen okay, okay, depression in freezing point is a colligative property, ma'am simply, it depends on in molality, delta t of f depends on molality, and molality is equals to number of moles of solute, yeah, it directly depends on number of moles of solute, and hence our colligative property is here, okay, ठीक है, depression in freezing point is directly proportional to the molality of the solution, and not upon the nature of the solution, hence it is a colligative property, ठीक है, colligative property है क्योंकि, directly dependent कर रहे है on molality, and molality depends on the number of moles, तो यह indirectly बोलो, कि number of moles में depends कर रहे है, यह number of solute particles में depends कर रहे है, not on the nature of the solute, okay, question, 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 yeah, why is it not, okay, let me see, let me see, let me see, yes, we did it, I mean I did it, now, moving on to the question, oh my god, one, two, three, four, five lines का एक क्वेशिन है, but easy होगा, चलो देखते क्या बोल रहा है, the freezing point of pure nitrobenzene, nitrobenzene बच्च आपका होता है, C6, N5, C6, H5, C6, H5, NO6, NO2, sorry, C6, H5, NO2, this is your nitrobenzene, okay, given है formula, freezing point of pure nitrobenzene is 278 Kelvin, should we write the given quantities, क्या क्या given है, क्या बोल रहा है, freezing point of pure nitrobenzene is 278 Kelvin, 278 Kelvin, of F, equal है, 278 Kelvin, चीक है, इतने gram of unknown substance, यानि की, W, कितने gram है, 2.5 gram of unknown substance, R dissolved in 100 gram of nitrobenzene, 100 gram of nitrobenzene, given mass upon molar mass, whole divided by क्या होता है, whole divided by mass of solvent, mass of solvent in kg, तो ये mass of solvent given है, solvent का, this we can say, now, of 100 gram nitrobenzene, 100 gram nitrobenzene, और the freezing point of the solution is this, 276 Kelvin, solution, T of F, T of F, जो है, 276 Kelvin, गिना रहा है, चीक है, if the molar freezing point depression constant for nitrobenzene is this, इतना बड़ा नाम क्या है, ये K of F, cryoscopic constant is, 8 Kelvin kilogram per mole, what is the molar mass of the unknown substance, what is the molar mass, चीक है, ये सारी चीज़े गिवेन है, solve करा जाया, हमको पता है, हमको ये बात, अच्छे से भी तक पता चल गई है, कौन सी बात, हाँ, तो हम लोग को पता ही है चीज़, कि हमारा जो T of B होता है, वो equal होता है, T of F, sorry, जो होता है, डेल्टा, वो equal होता है, पहले तो T of F को ही लिख दो बच्चों, T of F ही होता है हमारा, T not of F, minus T of F, ठीक है, तो हम डेरेक्ट लिख दे ही बाद, 278, minus 276, which is equals to 2, 2 Kelvin, sorry, ये तो डेरेक्ट हमको 2 Kelvin बोल दिया गया, तो हम बोलेंगे, 2 Kelvin, is equals to, K of F, K of F is 8, into, given mass is 2.5, ये given mass क्यों रखेंगे माम, क्योंकि बच्चों, number of moles निकालने का फॉर्मुला होता है, given mass upon molar mass, right, molar mass हम से पूछा है उसने, whole divided by, mass of solvent in kilogram, mass of solvent is your, 100 gram, तो इसको change कर लो, 100 divided by 1000, यह होगा, 0.1, या 1 by 10 लिख देते हैं, चलो, 1 by 10, यह है आपकी final equation, तो आप यहां से बोल सकते हो, 2 is equals to, 8 into 25, उपर जाएगा, into 10, divided by, x into 10, यह point अटा के 0 लगा है मैंने, ठीक है, तो यहां से आपका x आजाएगा, equals to, 2 forza 8, 5 forza 20, 2 carry, 5 toza, 4 toza 8, 9, 10, 100, is it clear to all of you? one of the easiest question, कुछ जादा नहीं करना था, बस याद रखना है, molality is your number of moles of solute, divided by mass of solvent, in kilogram, in kilogram, पुरा आज़ इस बच्चोड देफिनेशन, मैंने आपको याद करवाई थी, याद रखनी भी आज़ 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 रखनी, is your 100, okay, so I guess आपको याद को याद आच्छे समझ में आगया होगा, moving on to our next question, which says, how many grams of ethylene glycol, molar mass 62, ethylene glycol, जिसका molar mass 62 given है, तो हम बोल सकते हैं, molar mass 62 equal दिया हुआ में, should be added to 10 kg of water, 10 kg of water, यह solvent का given है, so that the resulting solution freezes at 10 degree Celsius, यानि कि वो भी आपको given है, कि यह 10 degree Celsius पे resulting हो रहा होगा, for what cryoscopic constant is this, T of, sorry, K of F बी given है, K of F is, where it is, 1.86, चिके, this is the question, you have to find, how many grams, यहिए कि आपको simple W बात निकालना है, चिके, so we know that T not of F, delta T not of F, is equals to KF into M, so we can easily say, that this T not of F, which is equal to 10 degree, is equals to K of F, so the K of F is 1.86, into, given mass, जो कि आपको बताना है, divided by, molar mass, जो कि आपको given है, whole divided by, mass of solvent in kilogram, जो कि आपको पहले से kilogram में है, 10 kilogram, यहां पर बच्चो 10 kilogram था, है ना, 10 kilogram, कहां गया, कहां गया, here it is, 10 kilogram, पहले सखी के लिजी में गिवन है, तो हां पर अपर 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 जाएगा, नीचे आएगा, 62 into 10, चीक, यह डब्लू है, यह आपकी equation बनेगी, यहां से point हटेंगे, 20 लगेंगे, और यहां से आपको डब्लू की value आएगी, 3333.33, gram, gram, कहां लिख दूँ, कहां लिख दूँ, चलो इसको कहीं अच्छी जगा लिखते हैं, यहां पे लिख देते हैं, यहां से आपका डब्लू की value आजाएगी, 4 3.33, this you can calculate, and you can find the answer, आप इसको calculate करना, आपका अच्छी आएगा, डब्लू को वाहा ले जाना, सबको excite कर देना, and डब्लू विल बी इक्वल स्टू, 3333.33, आपको दोनों क्वेश्टिंस अच्छी समन में आगे होंगे, इसके बाद हमारी सारी कॉलिगेटिफ प्रॉपर्टिस को आटा बाई बाई कर देंगे, नेक्स आपका एक वीडियो और राएगा, देन, बेर बाई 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 तो इस चाप्टर, तो येस, येस, बाई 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 जोजाए बाई आगे होंगे, जल्दी जल्दी कर लिया हम लोगों ने कबर, नेक्स टॉपिक भी आप लोग अच्छे से पढ़ लेना, बाई बाई, टेक केर, पीप स्टड़िग,